नमस्कार मैं हूँ संजीब शीवास्ताव आप देख रहे हैं 4PM News Network पुर्धान मंत्री जी ये खबर आपके लिए है रक्षा मंत्री जी ये खबर आपके लिए है और देश के ऐसे सेना के रिटार्ड अफसरान या देशवासी जो भारस सरकार की अगनिवीर या अगनिपत यो नाम मोई सिंग बगेल, उम्र 19 साल, हाल मुकाम, भारती सेना में ट्रैनी अगनिवीर और पदिस्थापना राचपूत रेजिमेंट पठान कोड़ राचपूत रेजिमेंट वो रेजिमेंट है जो अपने शौर और बलिदान के लिए ख्यात है जो हमारी सेना है उसमें जित पदिस्थापूत रेजिमेंट की गर्णा बहुत उपरी पायदन पर होती है और बार बार इसके शौर इसके बलिदान की चर्चाएं होती हैं मैं आपको ये भी बता दूं कि इस रेजिमेंट में मार्शल करियप्पा और जनरल वीके सिंग जैसे जो सीना के जाने माने और के शौर और प्राकरम के किसे मशूर रहे हैं वो पदस्त रहे हैं लेकिन जो मैंने नाम जक्र किया मोहित सिंग बगहेल का 19 साल के मोहित सिंग बगहेल जो ट्रैनी अगनीवीर हैं जिनकी पदस्थापना पठान कोर्ट में थी वे पकड़े गए हैं एक बड़ी लूट एक डाके की प्लैनिंग को लेकर डाका वो बैंक में डालना चाहते थे हैं अब अब शायद निश्यत तरपक उत्सुग भी होंगे और चौके भी होंगे ये मोहित सिंग बगहेल के जीजा कर्ज में डूबे हूं बार बार ये बात होती है कि ये जो अगनी वीर योजना है जो अगनीपत स्कीम है ये ठीक नहीं है सीना में अपना भविश्य बनाने के लिए आने वाले जो नौजवान है जो देश के लिए मर मिटने का जजबा रखा करते थे है कुछ लोगों में लेकिन अब जो बदला हुआ है ये जो योजना बदली गई है अगनीवीर या अगनीपत में इसके बाद कहीं न कहीं हमारे युवाओं का महों भंग हो रहा है और यदी वे वहां पहुँच भी जा रहे हैं बहुत कणा परिश्रम करना पड़ता है यदि आपको अगनीवीर बनना है अगनीपती योजना का हिस्सा बनना है तो उसके लिए कणा परिश्रम द्वारा जो कदम उठाए जा रहे हैं वो चौका रहे हैं सहमा रहे हैं चिंता पैदा कर रहे हैं कि ये जिन्हें देश की सरदों की रक्षा करने के लिए तियार किया जा रहा है वो आखिर इस तरफ क्यों मुड़ना है जैसा मैंने बताया मुहित सिंग मघेल उम्र केवल 19 साल पकड़े गए हैं एक ज्वैलर के यहां लूट के मामले में वे उनके जीजा जीजा के परिवार के सदस्कुल साथ औरोपी और मस्टरमाइंड मुहित सिंग बगेल मुहित सिंग बगेल मदबर्देश के रहने वाले हैं अभी जो पहला घटनक रम हुआ बीते सब्ता ब उनके जीजा श्री हेलमिट पहन कर नकाब उड़कर एक जोईलर की दुकान में घुसे बीच शेहर में भुपाल में और पलक जपिकत ही कुछ साथ आठ मिनिट में वहां एक बड़ी वारदात को अंजाम देकर माल समिट कर पचास लाग रुपे का माल समिट कर भाग खरे ल एक पूरा का पूरा अलग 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 दल लगाए सीसी टीवी फिटेच खंगा ले गए बीस किलोमेटर एरिया में पुलिस ने सीसी टीवी फिटेच को खंगाला अपने अलग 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 दल बना कर जो शंकाएं थी उस पे महां दोड़ाया गया और जो कुछ क्लूज मि फोन सर्विलेंस में लिये तो पूरा कपूरा घटना करम सामने आ गया है गतब दिवस इस पूरे परिवार को पकड़ा गया है मस्टर माइंड मोहित सिंग बगेल और आकाश राय को दो दिन के लिए पुलिस रिमार्ण पे लिया गया है यह पुलिस रिमार्ण पे है इस वक जब मैं खबर बना रहा हूँ और निकला यही है कि इन लोगों ने अपनी जंदगी को खुशाल बनाने अपने भविश्य को स्वरक्षित करने के लिए अपनी जंदगी को ठीक था करने के लिए इस घटना करम को अंजाम दिया यह दोनों ही जो आरोपी हैं मुख्य आरोपी मुहित सिंग बगेल जो अग के बोज भविश्य की चिंता ने दूसरी दिशा में मोड़ दिया और पूरा का पूरा जो एक भीव रचना रची वो रची मुहित सिंग बगेल ने इसलिए मैंने कहा प्रधान मंत्री जी यह खबर आपके लिए है रक्षा मंत्री जी यह खबर आपके लिए है और सीना के उन अफसानों या देश के उन भद्र लोगों के लिए है जो अगनीवीर योजना या अगनीपत योजना को जस्टिफाई कर रहे हैं बार बार ये कह रहा है कि यह बहुत अच्छी स्कीम है अब सोची है मैंने जैसा बताया कि यह जो राचपूत रेजिमेंट जिसका एक शार के लिए बलिदान के लिए जानी जाती है जीना में जितनी भी रेजिमेंट्स हैं सबका अपना अपना सुनहरा इतिहास है लेकिन यह जो रेजिमेंट है अंग्रिजी स्चैर्शन काल में बनी थी और उसके बाद जब आजाद हुआ है हंदुस्तान ऊपिण स्पलत जो कहीं ना कहीं जजबा पैदा करते हैं, देश पर मर मिटने का, देश की रक्षा का, और उसी रेजिमेंट में पदस्तेक अगनीवीर देश को शर्मसार कर रहा है, देश को लजा रहा है, और जो पलिस ने पूछताच की है मद्वरदेश की, उसमें निकल कर ये आया है कि ज एदि ये जो सेना में भरतियां हैं, पुराने आधार पर हो रही होती, तो क्या ये मोहित सिंग बगहेल इतना अच्छा उसर मिलने के पाद क्या ऐसा कदम उठाता, मुझे लगता है कि शायद नहीं उठाता, एदि उसे मालम होता कि उसका भविश उसके परिवार का तो ना केबल उसके पूरे परिवार की एक रक्षा सुरक्षा होगी, उसकी जो आर्थिक, जो मुश्किलाथ है वो कम होंगी और सासा कदinstall एक अच्छा पैकेज होता, शांदार पैकेज होता तो भी जो कर्ज जो है उसके तरिजन वाद था है उसको उतारने में उसे मदद म विचार का सवाल है, विचार का प्रश्ण है, यही तो बार-बार विपक्ष कह रहा है, कि यह जो योजना है, इसमें बहुत सारी कमिया है, बहुत सारी खामिया है, और यह उचित नहीं है, कि हमारा जो सैनिक है, वो contextual हो, एक निश्यत अवधी के दो से भगा दिया जाए, उस का भविष्ट सुरक्षित ना हो, सुनेहरा ना हो, क्या करेगा वो, लुकसभ में निता प्रतिपक्ष राहूल गांधी, अभी है, उन्होंने अभी हाल में जब लुकसभ का सत्र हुआ था, तब भी इस योजना को लेकर फिर चेताया था, प्रधान मंत्री नदिन मोदी जी को, रक्षा मंत्री जी को, लेकिन वो उस जब सदन में ये मसला आया तो कैसे, आकरुशित हो गए थे रक्षा मंत्री जी, राजना सिंग सहाब, कि गलब बयानी कर रहे हैं रहूल गांधी, और रहूल गांधी अभी से नहीं, बहुत लंबे वक्त से, इस योजना को जब से लग हुई है, नरंतर इसको कहीं न कहीं इस योजना पर ध्यान आकरशित कर रहे हैं कि ये ठीक नहीं है, ये योजना जो सैना में एक अपने शौर का प्रदेशन करने की जो एक जजबा पैदा करता था, वो कहीं कम कर रहा है, लेकिन मेरी मुर्गी की देटा, धान मंत्री नरेंद्र मोदी जी तो इसी मानसिक्ता के लिए जाने जाते हैं, यगर विपक्ष कुछ कहेगा तो फिर वो उनको करना ही करना है, एक जिद्धी सौभा उनका जो है, यदि योजना अच्छी नहीं है, उसके परिनाम अच्छे नहीं आपा रहे हैं, यदि युबग जो हैं उन्हें कठनाई है, जो सीना में अपना भविश्य बनाना चाहते हैं, तो क्यों नहीं पनरविचार हो जाता है, क्या कठनाई है, देश 208 लाग करोड के करज में हैं, और हमें यदि अपनी सीमाओं की रक्षा करना है, सैना को मजबूद बनाना है, तो वहाँ कोताही आखिर क्यों, क्यों ये जो ट्रैनिंग दे रही है भारती सेना, और उसका उपयोग किसलिए हो रहा है, लूट के लिए, दाके जनी के लिए, और ये पहला घटना करम नहीं, इसके पहले भी कई घटना करम सामने आए हैं, अगने वीरों द्वारा किस तरीके से वो जो उसक एक ट्रैनिंग मिल रही है, उसका मिस्यूज कैसे हो सकता है, किया जा रहा है या किया जा सकता है, वो हमने देखा है, और ये तो भी देश में ही हो रहा है, बहुत चाहे वो सेना के रिटार्ड अफसरानों जो मानते हैं कि ये स्कीम अच्छी नहीं है, जो खुलकर बोलते ह हैं, खरा-खरा बोलते हैं, उन्होंने ये बताया है, कि ये जो आपकी ट्रैनिंग आपी के खिलाफ कोई हमारा दुश्मन देश उपयोग कर सकता है, आप उसे ट्रेंड कर रहे हैं, उसे भेज रहे हैं, और ये भी विदित है, कि अगनी वीरों को दूसरे मलकों में भी भे पाने के लिए, परिवार की जो मुश्किलाथ हैं, उसको कम करने के लिए, लेकिन ये जो मसला मामला है, मोहित सिंग मघेल वाला, ये पुनाहा कहीं ना कहीं एक संकेत दे रहा है, अलार्म मान सकते हैं इसको, कि अब भी चेत जाएंगे, अब भी देख लेंगे, इसलिए मै ने एक खबर की शुरुआत की थी, कि पधान मंत्री जी ये खबर आपके लिए, रक्षा मंत्री जी ये खबर आपके लिए है, और जो सेना के अफसरान हैं, जिनके हातों में नीती निर्धारन करने का काम है, अभी तो पधान मंत्री जी ने ये कहा था, ठीक रा, सेना के ही सिर्फ होड़ाता कि ये तो स्कीम सेना ही लेकर आई है, हमारा कुछ नहीं है, आप देखिए, सोचिए, कम से कम ये जो शर्मसार करने वाले घटना करम है, दुखी करने वाले घटना करम है, चिंता पैदा करने वाले घटना करम है, अब इसमें निकल कर ये भी आया है कि जो पठान कोट के जो रिजिमेंट है, राजपूत रिजिमेंट के जो चीफ हैं, उनको मोहित की ग्रफतारी की सूचना दे दी है, निश्यत तोर पक मोहित के खलाब विभागी एक्षन हो जाएगा, शायद उसे सेना से जल्द बरखास्त भी कर दिया जाए, लेकिन यहां ये सिर ध्याना किष्ट कर रहा है, मैंने जो रिजिमेंट की बात की, कि यह जो राजपूत रिजिमेंट है, सुने रहा है इतिहास, इस रिजिमेंट ने आजादी के बाद परमवीर चक्र पराप्त किया है, एक अशोक चक्र पाया है, साथ महवीर चकर रहा है, इस रिजिमेंट के बदनाम हो खराब हो शर्मसार हो निश्यत तोर पर ये भारत की सरकार के लिए भी शर्मिंद्गी की बात है देश वासियों के लिए भी शर्मिंद्गी की बात है मुझे लगता है कि इस मसले पे राजनीती ना करते हुए बिनादेर किये भारत की सरकार को प्रधान मंतिजी को पुनर विचार करना चाहिए ये अगनी वीर ये अगनी पत अगर आप वापस ले लीजेगा तो आप शायद आपकी नाक नहीं कड़ जाएगी थोड़ी खराब बाशा में बात की जाए आपका कोई अपमान नहीं हो जाएगा देश का सम्मान बढ़ेगा पुरानी योजना लागू करिए जाने दीजे होने दीजे खर्च दी हो रहा है हम देशवासी जब सारा कुछ सहते हैं आपके एशो और आमार्ट हजार करोड उपे के जहाज में आप घूमते हैं आपको तो सूट बूट वाली सरकार कहा जाता है आप सतरा लाख करोड के करज माफ करते हैं आप जो आपके चंद उद्योग पती दोस्त हैं जिसको लेकर बार-बार बात होती है लोक सबब में उन्हें नामों का भी जिकर होता है अडानी अम्बानी और कौन-कौन तो बखश दीजिए देश का भला कीजिए जो हमारा यूथ है, युवा है, जो हताश है, निराश है उसके साथ नयाए कीजिए तighthan बंतिजी, नयाए कीजिए रक्षम دंतिजी इस वीडियो में इतना है, हम फिर किसी नए विश्य है, किसी नए वीडियो के साथ आपके समख सुस्थित होंगे, हमारा अन्रोध कि हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और यदि जॉइन का बेटन नहीं दबाया, तो जॉइन का बेटन जरूर कि ये खबर आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसा लगा, प्यार और इसने बनाय रखी और देखते रहिए, 4PM News Network, धन्यवाद, नमस्कार.